ताली बजाना ताली बजाना को इंग्लिश में बोलते हैं clap clap means ताली बजाना example है इसका वह ताली बजा रही है she is clapping she is clapping हाथ मिलाना को इंग्लिश में बोलते हैं seek hands सях hands Ist- 실파 Next word गुद-गुदि करना गुद-गुदि करना को English मैं बोलते हैं Tickle tickle means गुद-गुदि करना Example है इसका वह गुद-गुदि कर रहा है He is tickling He is tickling Next is चिकोटी कााटना को English मैं बोलते हैं Pinch Pinch means चिकोटी काटना Don't pinch me Don't pinch me Next Mukka marna Mukka marna को English में बोलते हैं Punch Punch means mukka marna इसका example है मैं तुम्हें mukka marunगा I will punch you I will punch you Next is Sahelana Sahelana को English में बोलते हैं Stroke Stroke means sahelana इसका example है वे बिल्ली को sahelा रही है She is stroking the cat She is stroking the cat Next is Thapthapana Thapthapana को English में बोलते हैं Pat Pat means thapthapana वे मेरी पीट thapthapा रहे थे They was patting my back They was patting my back Next है हाथ हिलाना को English में बोलते हैं Wave Wave means हाथ हिलाना Wave means हाथ हिलाना Wave means हाथ हिलाना है अपने हाथ हिलाओ Wave your hands Wave your hands Next word है Thapthapad marana Thapad marana को English में बोलते हैं Slap Slap means thapad marana तुमने मुझे थपड क्यों मारा तुमने मुझे थपड क्यों मारा Why did you slap me? उंगलियां चटकाना को English में बोलते हैं Crack knuckles Crack knuckles Next word है मुठी खोलना को English में बोलते हैं Unclench Unclench means मुठी खोलना Example है इसका अपनी मुठी खोलो Unclench your fist Unclench your fist Next is मुठी बांधना को English में बोलते हैं Clench Clench means मुठी बांधना चुटकी बजाना को English में बोलते हैं Snap fingers Snap fingers Means चुटकी बजाना इसका example है चुटकी मत बचाओ Don't snap your fingers Don't snap your fingers Heart जोडना को English में बोलते हैं Fold hands Fold hands means हाथ जोडना अपने हाथ जोडो Fold your hands Fold your hands उपर उठाना हाथों को उपर उठाना को English में बोलते हैं Raise Raise means उपर उठाना Example है अपने हाथ उठाओ Raise your hands Raise your hands Next word is जटकारना जटकारना को English में बोलते हैं Flick Flick means जटकारना जटकारना बंद करो जटकारना बंद करो का English है Stop Flicking Stop Flicking Guys अगर मेरी वीडियो आपको यूश्वल लगती हो पसंद आती हो तो make sure वीडियो को लाइक कर ले और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बाहे मोडना को इंग्लिश में बोलते हैं Cross Arms Cross Arm means बाहे मोडना अपनी बाहे मत मोडो Don't Cross Your Arms Don't Cross Your Arms Next word is आगे बढ़ाना को इंग्लिश में बोलते हैं Hold Out Hold Out means आगे बढ़ाना अपना हाथ आगे बढ़ाओ Hold Out Your Hands Hold Out Your Hands Guys बताएए जटकारना को इंग्लिश में क्या गयते हैं इसका अंसर आप राइट डाउन करके मुझे कॉमेंट सेक्शन में भीजें और अगर वीडियो पसंद आए हैं तो मेक्शोर वीडियो को लाइक कर लें और अगर नई पसंद आए है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं और चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीश सब्सक्राइब कर लीजे नोटिफिकेशन बैल को प्रैस ज़रूर कर लें तके मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मेरे वीडियो डालने के तुरंत बाद मिलते रहें थैंक्स वर वाचिंग